dream11 में कैप्टन वाइस कैप्टन का सिलेक्शन कैसे करें? dream11 में टीम तो सभी लोग बना लेते हैं, चाहे बात करें स्मॉल लीग की, चाहे बात करें हेड टू हेड की, या बात करें grand_league की, सभी लोग dream11 में अच्छी टीम बना लेते हैं। लेकिन बात करें अगर पर्टिकुलर कैप्टन वाइस कैप्टन के सिलेक्शन की, जाहिर सी बात है कैप्टन वाइस कैप्टन के बदौलत ही रैंक1 आने में हमको हेल्प मिलती है, क्योंकि जो उनके पॉइंट्स होते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन के पॉइंट्स हमको दोस्तों दुगनी तेज़ी से मिलते हैं, जिसका हमारे dream11 की टीम पे काफ़ी बड़ा एडवांटेज देखने को मिलता है। तो अगर आप भी dream11 से विनिंग करना चाहते हैं, आप भी dream11 से दोस्तों डेली वाइज अर्निंग करना चाहते हैं, तो भाई कैप्टन वाइस कैप्टन चुनने का जो सही तरीका है आप लोग जान लीजिए, जिसके बेसिस पे आप लोग अच्छी खासी विनिंग, हाईली विनिंग कर पाएंगे और dream11 के बेसिस पे ही आप लोगों की एक मंथली इनकम जनरेट होने लगेगी। तो इन ट्रिक्स को आपको समझ के चलना है, जिनके माध्यम से आप लोग अच्छी खासी विनिंग कर पाएंगे। आइए वीडियो को शुरू करते हैं और आपको मैं बताता हूँ दोस्तों आप लोग कैसे कैप्टन वाइस कैप्टन का सिलेक्शन सही तरीके से कर सकते हो। दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन का सिलेक्शन करने के लिए पहली बात तो हमको किसी भी टीम से मतलब नहीं है। जैसे इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया का मैच चल रहा है एज एग्जांपल, तो भाई 11 प्लेयर इस टीम के होंगे, 11 प्लेयर इस टीम के होंगे, टोटल 22 प्लेयर्स हमारे पास रहते हैं। अब इन्हीं 22 प्लेयर्स में से हमको दोस्तों अपने 11 प्लेयर की टीम बनानी होती है, ठीक है। और इन्हीं 11 प्लेयर में हमारे पास कैप्टन वाइस कैप्टन बनते हैं, कोई दो बंदे, ठीक है। अब दोस्तों वो दो बंदे यहाँ के भी हो सकते हैं, इंडिया के भी, वो दो प्लेयर यहाँ के भी हो सकते हैं, या तो एक यहाँ का हो सकता है, एक यहाँ का हो सकता है, यही दोनों सिनेरियोज बन सकते हैं। इसके अलावा तीसरा कोई दोस्तों सिनेरियो नहीं है। तो मेक श्योर दोस्तों करें कि कभी भी आप लोग जब भी dream11 में टीम बनाते हैं, dream11 दोस्तों आप लोग जब भी प्रॉफिट अर्न करना चाहते हैं, आप लोग दोस्तों कभी भी एक ही सिंगल टीम से कभी भी आप लोग कैप्टन वाइस कैप्टन ना चुनें। कोशिश करें जो कैप्टन वाइस कैप्टन हैं डिफरेंट टीम्स के हों, दोनों टीम्स के हों, ताकि यहाँ पे विनिंग करने का जो चांस है काफ़ी इंक्रीज़ हो जाए। भाई हर टीम के पास अच्छे प्लेयर होते हैं, तो उनकी वजह से परफॉर्मेंस और आपकी स्किल स्किल काफ़ी ज़्यादा निकल के आती है, ताकि इन तरीक़ों से आप लोग बेहतरीन तरीके से विनिंग कर पाएँ, प्रॉफिट जनरेट कर पाएँ। साथ ही साथ मैं आप लोगों से बताना चाहता हूँ, यहाँ पे कभी भी जब आप लोग कैप्टन वाइस कैप्टन चुनें, यहाँ पे आपके दोस्तों वेन्यू का भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल होता है, ठीक है। क्योंकि अगर मान लीजिए एज एग्जांपल मैं मानता हूँ आप लोग यहाँ पे शुभमन गिल को कैप्टन वाइस कैप्टन चुन रहे हो, शुभमन गिल को, तो भाई आप लोग देख लो, मान लीजिए वेन्यू यहाँ पे नरेंद्र मोदी स्टेडियम है, ठीक है, नरेंद्र मोदी स्टेडियम है गुजरात में। अब शुभमन गिल को आप लोग कैप्टन बनाने जा रहे हो, तो आपको दोस्तों जिस बंदे को कैप्टन बनाना है पहले तो आपको देख लेना है कि वो जो वेन्यू है उस वेन्यू में ये जो हम कैप्टन बनाने जा रहे हैं इसकी परफॉर्मेंस कैसी रहती है। जाहिर सी बात है थोड़ा रिसर्च के साथ, थोड़ा एनालिसिस के साथ हमको मालूम चल जाएगा कि ये प्लेयर इस मैच में, इस वेन्यू में परफॉर्मेंस कैसी देता है, किस लेवल की देता है। अगर आपके पास इस बारे में जानकारी है, आप लोग समझते हैं कि ये जो प्लेयर है इस लेवल की इन्फॉर्मेशन यहाँ पे हमको देखने को मिलती है कि भाई आज शुभमन गिल परफॉर्म अच्छा करेंगे क्योंकि उनके दो तीन मैचेस नरेंद्र मोदी स्टेडियम में काफ़ी अच्छे गए हैं। तो जाहिर सी बात है आप लोग यहाँ पे भी शुभमन गिल की तरफ जाइए क्योंकि फिर शुभमन गिल आप लोगों को विनिंग दिला सकते हैं। लेकिन अगर कोई ऐसा ग्राउंड है, मान लीजिए कोई ग्राउंड ऐसा है, मान लीजिए हम एकाना स्टेडियम की बात करते हैं फिर, ठीक है, तो भाई हम देखते हैं कि शुभमन गिल का एकाना स्टेडियम में परफॉर्मेंस कैसा रहा है। जाहिर सी बात है दोस्तों कई सारे मैचेस होते हैं भारत में, कई सारे ऐसे दोस्तों लगातार लीग चलती रहती हैं और ऐसा कोई ग्राउंड बचा नहीं है जहां दोस्तों मैच ना कंडक्ट कराया गया हो। तो भाई उस पिच पे हमको ये भी देख लेना है कि ये पर ये जो हम बंदे को तो कैप्टन और कैप्टन बना रहे हैं, अगर उस पिच में उसके एनालिसिस ऐसी थी तो जाहिर सी बात है सेम डे मैच में दोस्तों परफॉर्मेंस अच्छी रहेगी क्योंकि दोस्तों वो पिच उसके फेवर में सपोर्ट करती है। तो इन चीज़ों को तो पहली बात आपको भली भांति समझ लेना है। दूसरी चीज़ आपको देख, ये देख लेना है दोस्तों, जितने भी स्टैट्स होते हैं, जो भी जानकारी होती है, आपको इनको समझ के चलना है। साथ साथ dream11 में आने के बाद आप लोग देखते होंगे एवरेज स्कोर के बारे में, एवरेज स्कोर के बारे में बाखूबी जानकारी दी गई होती है कि एवरेज स्कोर कैसे होता है और एवरेज स्कोर के पीछे दोस्तों परफॉर्मेंस किस लेवल की होती है। तो भाई एवरेज स्कोर, एवरेज स्कोर यहाँ पे किस लेवल तक मायने रखता है। dream11 में एवरेज स्कोर का मतलब बहुत ही यूनिक होता है। अगर एवरेज स्कोर आपका दोस्तों 200 के नीचे है, एवरेज स्कोर आपका 200 के नीचे है, चाहे वो 187 हो, 185 हो या 175 हो, हमको ये देखने को मिलता है कि भाई कभी-कभी बैटिंग पिच होने के बावजूद रन अधिक नहीं बन पाते हैं। तो वहाँ पे दोस्तों पेसर या स्पिनर का काफ़ी बड़ा एडवांटेज देखने को मिलता है। और ये चीज़ें हम दोस्तों कहीं ना कहीं खुद में खुद इन चीज़ों को देखते हैं कि भाई जो परफॉर्मेंस होती है वो इस लेवल की होती है और इसी वजह से इसी वजह से dream11 में जो जो बंदे एनालिसिस करके रिसर्च करके बैठते हैं, हार्डवर्क करते हैं, उनकी विनिंग होती है आज भी। और भाई अगर तुक्केबाजी में टीम बनेगी, आप लोग टीम बना के भूल जाते हो, जब लास्ट टाइम में प्लेइंग इलेवन में अपडेट होता रहता है, आप लोग टीम में चेंजेस भी नहीं करते हो, तो ये चीज़ें भी आप आपकी ही गलती है। आपको लास्ट मिनट में जब टीम चेंज होती है आपको देख के चलना पड़ता है कि भाई अगर टीम में अपडेट हो रहा है, टीम में थोड़ा बहुत चेंज हो रहा है, तो यहाँ पे आप लोगों को ये चीज़ें ध्यान में रख के चलनी पड़ेगी भाई टीम चेंजेस कर रही है तो फिर विनिंग हमारी लो हो सकती है। तो इस एक्यूरेसी को समझें, इस चीज़ को समझें ताकि आप लोग भी बेहतरीन तरीके से और बहुत ही अच्छे तरीके से विनिंग कर पाएँ, प्रॉफिट जनरेट कर पाएँ। मुझे उम्मीद है कि जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी। सब्सक्राइब करें चैनल को, बेल नोटिफिकेशन ऑन करें। आप लोगों से बहुत जल्द मुलाकात होती है।